हेलो दोस्तों, मैं हूं Shiw Raj singh। स्वागत है आपका मेरे channel History with Singh में। दोस्तों आशा है आप लोग अच्छे से होंगे, बढ़िया अपनी पढ़ाई कर रहे हैं। तो मैं आपको UGC NET का जो सिलेबस है उसमें जो संकल्पनाएं, जो शब्दावलियां हैं उसको आपको बता रहा हूं एक एक करके। तो अगर आपने पीछे के शब्दावलियां नहीं देखी है तो देख लीजिए, बहुत ही इम्पॉर्टेंट ये टॉपिक है और कई बार एग्जाम में पूछा गया है। ठीक है, इनसे जो है क्वेश्चन बनते हैं आपके, तो बहुत ध्यान से पूरा वीडियो देखिएगा और पीछे के जो आपने शब्दावलियाँ नहीं देखे हैं तो देख डालिए। ठीक है, तो आज की शब्दावली है दोस्तों, आप देखिए कर, भोग और भाग, ये आपको सिलेबस में भी दिखा होगा यूजीसी के। ठीक है, तो अब उस अब आप इसको समझें। सबसे पहले आप देखेंगे कर के बारे में जानेंगे। ठीक है, उसके बाद भोग और भाग को बताऊंगा आपको। तो देखिए कर आप आज भी देखते हैं, हम लोग टैक्स देते हैं, कर देते हैं। ठीक है, तो प्राचीन काल में और जो इतिहास में आप देखेंगे किस तरह क्या है। तो देखिए आप कर के बारे में समझिए। कर का मुख्य आशय राजस्व से है। ठीक, आज भी आप देख रहे हैं गवर्नमेंट टैक्स ले रही है राजस्व के लिए। अब देखिए आगे, जो प्राचीन काल में अलग-अलग नाम से जाना जाता था। जैसे आप देखिए उत्तर वैदिक काल में क्या बोला जाता था, कर को भाग बोला जाता था। ठीक है, ये उत्तर जब वैदिक काल में आपको पढ़ा रहा था तो इसको इसके बारे में मैंने आपको बताया था। ठीक है, अगर वीडियो आपने नहीं देखा है तो देख लीजिए पूरा उत्तर वैदिक काल, वैदिक काल को मैंने बताया है। और फिर भी अगर मान लीजिए कि आप नहीं समझ पाए तो बताइए, फिर से मैं, आप कमेंट ढेर सारे करेंगे तो फिर से मैं वीडियो बनाऊंगा और अच्छी तरीके से कोशिश करूंगा कि आपको समझ में आए, जिससे कि इतिहास से दोस्तों मैं सोच रहा हूं कि कोई प्रॉब्लम ही ना रह जाए आपके पास। ठीक है, तो और भी कुछ इस वीडियो में भी आपको लगता है कुछ चीज़ें नहीं समझ में आई तो कमेंट करिएगा। आगे देखिए, मौर्य काल में क्या बोला जाता था, प्रणय। ठीक है, कर को क्या बोला जाता था, प्रणय। और देखिए गुप्त काल में उसे क्या कहते थे, उदंग्र। ठीक है, आदि जो है बोला जाता था, कर के नाम थे। अब देखिए कर की प्राप्ति मुख्य रूप से भू राजस्व से होती थी। ठीक है, आज की तरह तो है नहीं कि बहुत सारी फैक्ट्रियां और जो है व्यापार कई तरह के हैं। पहले भूमि पे ही ज़्यादा जो है आश्रित रहती थी सरकारें भी। तो अब देखिए यहाँ पे तो कर भी भाई भूमि, भूमि से ही प्राप्त होगी, ज़्यादा से ज़्यादा भूमि से ही प्राप्त होगा। तो कर की प्राप्ति मुख्य रूप से भू राजस्व से होती थी। शासक वर्ग स्वयं को भूमि का स्वामी होने के बदले इसे किसानों से वसूलते थे। ठीक है, और देखिए आगे, सामंत काल में भू राजस्व की वसूली सरदार करते थे। ठीक, अन्य करों में व्यापार कर, सिंचाई कर, यातायात कर इत्यादि लिया जाता था। ठीक है, और देखिए आप, अब आप कर के बारे में प्राचीन इतिहास में क्या बोला जाता था ये चीज़ आप समझ चुके हैं। प्राचीन इतिहास मध्यकाल में क्या बोला जाता था वो आपने समझ लिया। ठीक है, अब कर के बारे में जान लिया आपने। अब देखिए एक दूसरा इसमें लिखा हुआ है भोग और भाग शब्द है, इसका क्या अर्थ है ये आप समझिए। देखिए भोग भाग जिस भूमि पर राज्य द्वारा सिंचाई सुविधा प्रदान की जाती थी, ठीक है, उस पर सिंचाई कर लिया जाता था। जैसे आप देखते हैं कि जो राजा थे, जो उनकी जो कार्यकारिणी समिति थी, तो वो सिंचाई के लिए बहुत सारी सुविधाएं कराती थी, नहर खुदवाना, ठीक है, कुएं खुदवाना, तो ये सब राजा द्वारा किया जाता था, राजा उनकी मंत्रिपरिषद द्वारा। तो अब देखा आपने कि जिस भूमि पर राज्य द्वारा सिंचाई सुविधा प्रदान की जाती थी, जो इन सब चीज़ों से उपयोग करते थे जो किसान, तो उनसे जो है क्या था, उनसे जो है भाग कहा जाता है, वो लिया जाता था। ठीक है, तो जिस भूमि पर राज्य द्वारा सिंचाई सुविधा प्रदान की जाती थी उस पर सिंचाई कर लिया जाता था, जो भाग कहा जाता था। तो अब आपको भाग शब्द समझ में आ गया होगा कि भाग का अर्थ क्या है। ठीक, भाग के बारे में आप समझे। अब देखिए, और ये उपज का कितना भाग लेते थे, तो ये उपज का एक बटे दसवां भाग जो है होता था। ठीक है, कर के रूप में लिया जाता था। यदि कृषक अपनी भूमि पर सब्जी इत्यादि, जैसे सब्जी हुआ कुछ और इस तरह के, ये तो अनाज वाला हो गया, अब जो सब्जी हुआ कुछ इस तरह की चीज़ें हुई, जैसे उत्पाद लगाता था किसान जो था, तो उसमें भी राजा को हिस्सा देना पड़ता था, जिसे क्या कहते थे, भोग कहते थे। ठीक, जिसे क्या कहा जाता था, भोग कहा जाता था। तो अब आशा है दोस्तों आपको कर, भोग और भाग जो शब्दावली है उसके बारे में आपको जानकारी हो गई होगी। ठीक है, तो एग्जाम में आप आएगा, अच्छे से आप लिख लेंगे। ठीक है, बाकी कुछ अगर आपको पूछना होगा तो कमेंट में पूछिए। अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं दोस्तों आपसे अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।